दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Namdapha राष्ट्रीय उद्यान से जुड़े एक एक पॉइंट को कवर करेंगे ताकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका एक भी मार्क ना छूटे। हाय, मैं हूं सुप्रियो और आप देख रहे हैं Study to Crack247। क्या आप जानते हैं Namdapha का अर्थ क्या है? Namdapha नाम दो सिंगफो शब्द मिलकर हुआ। नाम जिसका अर्थ है पानी और दफा जिसका अर्थ है उत्पत्ति, दोनों मिलकर बना Namdapha जिसका अर्थ है पानी की उत्पत्ति। इस राष्ट्रीय उद्यान से बहती नदी दफा बम ग्लेशियर से निकलती है। लोकेशन, यह राष्ट्रीय उद्यान उत्तर पूर्व भारत के arunachal pradesh में चांगलांग जिले में स्थित है। ये म्यांमार के अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास है। Arunachal Pradesh में स्थित राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य और टाइगर रिजर्व की संख्या कितनी है? कुल मिलाकर यहाँ 9 राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य और टाइगर रिजर्व है। Namdapha राष्ट्रीय उद्यान, मोलिंग राष्ट्रीय उद्यान, ईटानगर वन्यजीव अभयारण्य, दिबांग वन्यजीव अभयारण्य, मिहाओ वन्यजीव अभयारण्य, पक्के टाइगर रिजर्व, देंग इरिंग वन्यजीव अभयारण्य, ईगल नेस्ट वन्यजीव अभयारण्य, शीरा ऑर्चिड सेंचुरी। आगे क्ला-, क्लास में arunachal pradesh में स्थित राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य और टाइगर रिजर्व के बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे। आसाम में स्थित राष्ट्रीय उद्यान के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो लेक्चर बना दिया और जिसे आप में से बहुत जन को फायदा मिला। अगर आप इसे नहीं देखे तो इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। उत्तर पूर्व भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? Namdapha राष्ट्रीय उद्यान उत्तर पूर्व भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। Namdapha राष्ट्रीय उद्यान के निकटतम शहर कौन सा है ये भी आप जान लीजिए। Arunachal Pradesh के मियाओ शहर Namdapha राष्ट्रीय उद्यान के निकटतम शहर है। अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे Namdapha राष्ट्रीय उद्यान से होकर कौन सी नदी बहती है? नोआ दिहिंग नदी Namdapha राष्ट्रीय उद्यान से होकर बहती है। नोआ दिहिंग नदी महान ब्रह्मपुत्र नदी की एक सहायक नदी है जो Namdapha के मध्य से पश्चिम की ओर बहती है। यह नदी चोकान पास से निकलती है जो भारत म्यांमार सीमा पर स्थित है। आप जानते हैं इसके डिक्लेरेशन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसे 1972 में वन्यजीव अभयारण्य मतलब wildlife सेंचुरी के रूप में घोषित किया गया। इसे 1983 में राष्ट्रीय उद्यान मतलब National Park के रूप में घोषित किया गया और उसी वर्ष 1983 में इसे टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था। इसके आसपास के ट्राइब मतलब जनजाति के बारे में जानते हैं। पार्क के भीतर लीसू आदिवासी लोगों की कुछ बस्तियां हैं। हालांकि अधिकांश लीसू जनजाति पार्क के पूर्व सीमा से परे म्यांमार के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की ओर स्थित है। पार्क के चारों ओर चकमा, तांगसा, सिंगफो बस्तियां भी है। Namdapha राष्ट्रीय उद्यान क्यों प्रसिद्ध है? ये दुनिया का एकमात्र पार्क है जहां बड़ी बिल्ली की 4 बिल्ली के समान प्रजातियां हैं, जैसे टाइगर, पेंथेरा टाइग्रिस, तेंदुआ leopard, Panthera pardus, snow leopard, Panthera unia, clouded leopard, Neofelis limbulisa आदि। कनेक्टिविटी, Namdapha राष्ट्रीय उद्यान के निकटतम हवाई अड्डा आसाम के मोहनबाड़ी डिब्रूगढ़ हवाई अड्डा और निकटतम railway station Tinsukia railway station है। नेक्स्ट क्लास में आपको कौन से राष्ट्रीय उद्यान के बारे में जानना है नीचे कमेंट कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर खुद को अपडेट रखें। Thanks for watching.